आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम।
श्री गणेशाय नमः। आज का हमारा यह भाग बड़ा ही मनोरंजन से भरा हुआ भी है और शिक्षाप्रद भी है। आपसे अनुरोध है कि इस भाग को आप पूरा देखें और मनोरंजन भी करें और शिक्षा भी ग्रहण करें, दोनों चीज़ें हैं इसमें। तो बंधुओं, कोई भी बात हमें समय के अनुरूप ही करना चाहिए, अर्थात जैसा समय हो वैसी ही हमें बात करना चाहिए। यदि समय के विपरीत मान से आप बात करेंगे तो लोगों के क्रोध का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। अब उदाहरण के तौर पर मान लो किसी का विवाह हो रहा हो और मौका हो भामर पड़ने का, उस समय जब भामर पड़ रही हो और पंडित जी पुराणों के और वेदों के मंत्रों का उच्चारण कर रहे हों, उसी समय कोई व्यक्ति यदि जोर जोर से इस मंत्र को पढ़ने लगे, कौन सा मंत्र? कि राम नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है, राम नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है। अब यह मंत्र तो है और ये भी सही बात है कि ये महामंत्र है, परंतु समय के मान से ये सही नहीं बैठता है। अब आप कल्पना करिए कि ऐसे मांगलिक समय में जब कोई व्यक्ति इस मंत्र का जोर जोर से उच्चारण करेगा तो वहाँ मौजूद दूल्हा और दुल्हन के जो इष्ट मित्र है, नाते रिश्तेदार है, परिवार के लोग हैं, उस व्यक्ति का क्या हाल करेंगे। अब दूसरा उदाहरण भी हम देते हैं कि मान लो किसी व्यक्ति के यहाँ कोई गमी हो गई हो, कोई मृत्यु को प्राप्त हो गया हो और उसकी अर्थी को सजा करके और लोग शमशान को ले जा रहे हों, और ऐसे समय में कोई व्यक्ति जोर जोर से ऐसा गाना गाने लगे, कैसा?
कि आज मेरे दिल में तमन्ना बड़ी रे, भगवान करे रोज ऐसी आए घड़ी रे। आज मेरे दिल में तमन्ना बड़ी रे, भगवान करे रोज ऐसी आए घड़ी रे। भगवान करे रोज ऐसी आए घड़ी रे। तो ऐसे व्यक्ति का भी लोग क्या हल करेंगे? मेरे ख्याल से तो मार मार के उसके सारे कपड़े फाड़ देंगे। और ऐसे जन समुदाय में यदि आप मौजूद होते तो आप उस व्यक्ति का क्या हाल करते? ये तो आप कमेंट्स बॉक्स में अवश्य ही लिख देंगे। तो कहने का तात्पर्य ऐसा है कि वाणी हर हमेशा समय के अनुकूल ही बोलना चाहिए, अन्यथा आप परिहास के पात्र बन सकते हैं। बंधुओं, यह जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी नए विषय के साथ में आपकी सेवा में प्रस्तुत होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।